बीसवां प्रश्न है हमारा कि एक आलू दौड़ में प्रारंभिक स्थान पर एक बाल्टी रखी गई है जो पहले आलू से पाँच मीटर की दूरी पर है। अन्य आलूओं को एक सीधी रेखा में परस्पर तीन मीटर की दूरियों पर रखा गया। इस रेखा पर कुल दस आलू रखे गए हैं। ये पहला आलू है पाँच मीटर पर, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, इस प्रकार से ये कुल मिलाकर के इसके ऊपर दस आलू है वो रखे गए हैं। तो एक बच्चा जो है एक प्रतियोगी बाल्टी से चलना प्रारंभ करता है, निकटतम आलू को उठाती है और उसे लेकर के वापस दौड़कर बाल्टी में डालती है। दूसरा आलू उठाने के लिए वापस दौड़ती है, उसे उठाकर बाल्टी में डालती है। वह ऐसा तब तक करती रहती है जब तक कि सभी आलू बाल्टी में नहीं आ जाए। इसमें प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी? अब एक प्रतियोगी जब आलू उठाता है तो उसे पहला आलू उठाने के लिए पाँच मीटर आना पड़ेगा और पाँच मीटर उसे वापस जाना पड़ेगा। तो कुल दूरी कितनी हो जाएगी? दस मीटर। यानी पहले आलू के लिए उसे दो गुना पाँच यानी कि दस मीटर की दूरी चलनी पड़ेगी। अब दूसरा आलू कितना दूर हो गया? पहले आलू से तीन मीटर और है, यानी कुल दूरी पाँच और तीन होगी आठ मीटर। तो उसे दूरी कितनी चलनी पड़ेगी? दो मीटर आना होगा, आठ मीटर आना है और आठ मीटर जाना होगा। तो ये दूरी इसके लिए हो जाएगी सोलह मीटर। इसी प्रकार से हम बाकी आलूओं के लिए भी दूरी ज्ञात करेंगे। बिंदु ए पर बाल्टी रखी गई है तो पहला आलू इससे पाँच मीटर की दूरी पर है, तो आलू उठाने के लिए पाँच मीटर व्यक्ति को आना होगा और पाँच मीटर वापिस जाना होगा। तो पहला आलू उठाने के लिए दूरी कितनी तय होगी? पहला आलू उठाने के लिए तय दूरी कि कितनी दूरी उसे तय करनी होगी, पाँच मीटर आने की और पाँच मीटर जाने की, पाँच गुणा दो दस मीटर। अगर वो व्यक्ति दूसरा आलू उठाएगा तो दूसरा आलू पहले आले आलू से तीन मीटर दूर है, तो बाल्टी से हो गया ये आठ मीटर दूर, तो उसे दूरी तय करनी होगी आठ गुणा दो सोलह मीटर। तीसरा आलू उठाएगा तो पाँच तीन आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह मीटर आना और ग्यारह मीटर उसको जाना, तो उसके लिए हो जाएगा ग्यारह गुणा दो बाईस मीटर। और बाकी आलूओं के लिए भी इसी प्रकार से। तो अब ये अंतर देखो, दस और छः सोलह, सोलह और छः बाईस। तो आलू उठाने में जो उसके द्वारा चली गई दूरी है व्यक्ति के द्वारा, वो एक समांतर श्रेणी के रूप में है और वो समांतर श्रेणी है दस सोलह बाईस। तो इस समांतर श्रेणी के लिए ए का मान तो हो जाएगा दस, डी का मान सोलह माइनस दस छः, एन का मान है दस क्योंकि उसमें कुल दस आलू रखे गए हैं। और <clears throat> हमें इसमें मान ज्ञात करना है एस एन का कि दस आलू उठाने में वो व्यक्ति जो है उसे कुल कितनी दूरी है वो चलनी पड़ेगी। तो हमें पता है कि एस एन बराबर होता है एन बटा दो, दो ए प्लस एन माइनस एक डी। तो एस दस का मान हो जाएगा दस बटा दो, दो गुणा दस प्लस दस माइनस एक और डी का मान इसमें है छः।
दस में हम दो का भाग करें तो आ जाएगा पाँच, दस गुणा दो बीस, दस में घटाएं एक तो नौ, नौ छः चौपन, चौपन और बीस हो जाएगा चौहत्तर। चौहत्तर का हम गुणा कर लेते हैं पाँच से तो यह आ जाएगा तीन सौ सत्तर मीटर। तो वो सभी आलू उठा करके बाल्टी में डालने के लिए प्रतियोगी को कुल तीन सौ सत्तर मीटर की दूरी तय करनी होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।